तो welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। एक सवाल जो कि सबके मन में आता है और सब इस सवाल को जब अपने जहन में लाते हैं तो रोमांच से भर जाता है, और वो ये कि यदि Shiba Inu 2020 और 21 में जिस टाइप से बढ़ा था लाखों परसेंट का, जिसमें छिहत्तर लाख परसेंट का पंप दिया था Shiba Inu ने, अगर ये वापस दोहराता है Shiba Inu तो फिर बताइए हम कहाँ तक पहुँचेंगे और Shiba Inu की प्राइस कहाँ तक जाएगी और हमने जो इन्वेस्टमेंट किया वो कहाँ तक जा सकता है। दोस्तों ये लगता तो थोड़ा सा असंभव सा है, लेकिन यार अगर ये पॉसिबल होता है, क्योंकि क्रिप्टो अनएक्सपेक्टेड चीज़ें करने के लिए ही जाना जाता है, मुश्किल है, कठिन है, लेकिन असंभव नहीं है। तो अगर ये हो जाता है और Shiba Inu जो दो हज़ार बीस और इक्कीस का जो लेवल है उसे दोहराती है, तो हम कितना प्रॉफिट कमा सकते हैं। क्योंकि आपको पता है 2020 में लॉन्च हुआ कॉइन 21 तक आते आते लोगों को करोड़पति बना गया था। तो यहाँ पर हम वही देखने वाले हैं कि 2020-21 की ऐतिहासिक ग्रोथ को दोहराता है, जिसमें छिहत्तर लाख परसेंट का पंप था मार्केट में, तो अप्रत्याशित स्तर तक हम पहुँच जाएंगे। हालांकि मैं ये भी जानता हूँ कि वो दौर कुछ अलग था, ये दौर कुछ अलग है। उस दौर में मीम टोकन में नाम मात्र के कॉइन थे, डोज और शिबा को सब जानते थे, लेकिन आज के टाइम पे बड़े-बड़े क्रिप्टो करेंसी मार्केट में यहाँ पर आ चुके हैं जो तगड़ा कंपटीशन Shiba Inu को दे रहे हैं, और जिसमें एक बड़ा यहाँ पर योगदान Shiba Inu की सप्लाई का है, जो कि रोड़ा अटकाए हो सकता है Shiba Inu की, ठीक है, क्योंकि बगैर इतनी सप्लाई के Shiba Inu की प्राइस हम एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हैं कि इस अप्रत्याशित लेवल पर पहुंचे। लेकिन फिर भी उम्मीदों पर दुनिया टिकी है, और अगर ये होता है तो क्या होता है। हालांकि मैं इस बात की पुष्टि नहीं करता कि ये हो जाएगा, हम भी जानते हैं थोड़ा सा बहुत मुश्किल, बहुत मुश्किल, मतलब मुश्किलों का पहाड़ खड़ा हो जाएगा तब जाके पॉसिबल हो पाएगा, ऐसा कुछ भी संभव नहीं हो पाए। फिर भी हम एक देख रहे हैं कि कहाँ तक हमारा पोर्टफोलियो जा सकता है, क्योंकि जब टारगेट बड़ा रखते हैं ना तो छोटा टारगेट अचीव होने की संभावनाएँ ज़्यादा हो जाती हैं। कहते हैं ना कि अगर हम 90% अंक लाने का किसी परीक्षा में टारगेट रखेंगे तो 70, 80, 75 तो आ ही जाएंगे। तो वही कुछ है, अगर ये टारगेट नहीं हुआ तो उसके नीचे का हो जाएगा। एंड तक वीडियो वॉच करना पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब। अगर आप यहाँ पर देखें तो मार्केट में इस टाइप की काफ़ी न्यूज़ चल रही है जो इसी बात को यहाँ पर दोहराती है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले Shiba Inu के एक हिस्टोरिकल सक्सेस स्टोरी में बताना चाहता हूँ, जो कि ethereum के फाउंडर विटालिक ब्यूटेरिन की है, जो कि एक उद्योग नेता थे। स्टार्टिंग में ब्यूटेरिन को Shiba Inu की आपूर्ति का आधा हिस्सा मिला था इस न्यूज़ के हिसाब से, और टोकन को इन्होंने अपने पास नहीं रखा और अलग-अलग चैरिटी को इन्होंने भेज दिया था और कहा था कि Shiba Inu तो बेकार कॉइन है, एक दिन ख़त्म हो जाएगा।
लेकिन 2020 और 21 में जिस टाइप से ग्रोथ आई थी उससे पहले इन्होंने क्या करा था, Shiba Inu टोकन को चैरिटी को दान किया और कुछ जला दिए थे, बर्निंग कर दिए थे। और आज के टाइम पे वो ही कोइन यार इतना एक्सपेक्टेशन रिटर्न दे रहे हैं ना जिसकी जवाब नहीं है। तो ऐसे में कहा जा सकता है कि देखिए मार्केट मार्केट है, कुछ भी हो सकता है। और देखने में आया कि 2020 और 21 में इसी कोइन ने छिहत्तर लाख परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दिया और अपनी जो जो प्राइस है उसमें पाँच जीरो किल करी थी Shiba Inu ने। पाँच जीरो किल करके जो प्राइस पहुंची ना वो चार जीरो के लेवल तक पहुंच गई थी। और एक टाइम तो चार जीरो के साथ 88 का हाईएस्ट लेवल यहाँ पर इसने बनाया था Shiba Inu ने। तो कहते हैं ना कि समय बहुत बलवान होता है और समय के साथ अगर आप चलोगे तो ज़्यादा प्रॉफिट यहाँ पर जो है गेन कर पाओगे। तो नए निवेशकों को बाज़ार से इसी उम्मीद है कि हो सकता है Shiba Inu इस अप्रत्याशित लेवल को दोहरा दे। क्योंकि मैं आपको एक स्टोरी बताऊँ, 2021 में मैं Shiba Inu मतलब मार्केट में आया था, क्रिप्टो मार्केट में कदम रखा था। मुझे तीन साल हो चुके हैं ज़्यादा ही, और मैंने देखा Shiba Inu को देखकर ही मैंने मार्केट में कदम रखा था और जो मेरी पहली क्रिप्टो करेंसी बाइंग थी वो Shiba Inu थी। और यही कारण है कि आज भी इसका जो मोह है वो भंग नहीं हो पाया मार्केट से। ज़्यादातर इन्वेस्टरों के मन में Shiba Inu के प्रति आज भी वही क्रेज है। तो आइए अब हम मेन मुद्दे पर आते हैं कि क्या होगा यदि Shiba Inu 2021 का बुल रन दोहरा दे। ठीक है, तो यहाँ पर बताया गया है बड़ी ही रोचक स्टोरी के हिसाब से, जिसमें मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन आपको करूँगा कि मूल्यांकन Shiba Inu के रैली को दोहराता है तो कीमत क्या होगी। देखिए Shiba Inu की वर्तमान कीमत हम जानते हैं पंद्रह के लेवल पर है चार जीरो के साथ, और यदि इस स्तर से ऊपर बढ़ने की कोशिश करता है तो अगर ऑल टाइम हाई का स्तर देखें तो वो 82% नीचे है। यानी कि सबसे पहले तो 82% बढ़ना पड़ेगा तब जाके ऑल टाइम हाई तक Shiba Inu पहुंचेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा, विश्लेषकों का मानना है कि शिबा इस ऑल टाइम हाई स्तर को पार करने में तो पॉसिबल है, ये हम भी जानते हैं। कुछ लोगों को उम्मीद है कि यार तीन जीरो के साथ जो वन का पॉइंट है वो तेज़ी से Shiba Inu अचीव कर सकता है, और कुछ लोगों को लगता है कि 2024 में ही Shiba Inu पाँच पाँच सौ परसेंट बढ़ेगा और जो ये लेवल है तीन जीरो के साथ का, इसको यहाँ पर अचीव कर लेगा, यानी कि पॉइंट के बाद तीन जीरो के बाद वन प्राइस यहाँ पर हो जाएगी। कुछ लोगों को ये भी लगता है कि Shiba Inu तीन जीरो के साथ 45 के लेवल अचीव कर लेगा और 2020-21 की स्थिति को वापस दोहरा सकता है। तो उस हिसाब से Shiba Inu छिहत्तर परसेंट की छिहत्तर लाख परसेंट की दर से बढ़ता है, तो इसकी मौजूदा कीमत के हिसाब से ये बढ़कर टू जीरो तक पहुंच जाएगी इसकी प्राइस, यानी कि एक डॉलर से भी ज़्यादा की Shiba Inu की प्राइस पहुंच जाएगी अगर छिहत्तर लाख परसेंट यहाँ पर Shiba Inu पंप कर देता है। और इस हिसाब से इसका जो मूल्य है वो पंद्रह सौ छाछठ के हिसाब से, तो इस हिसाब से यहाँ पर वही चीज़ दर्शाई गई है कि यदि छिहत्तर लाख परसेंट का पंप होता है Shiba Inu में तो मौजूदा कीमत से जो वैल्यू इसकी 1.2046 हो जाएगी, यानी कि वन एक डॉलर से ज़्यादा की Shiba Inu की जो प्राइस है वो हो जाएगी। और उस हिसाब से यदि आपने 100 मिलियन टोकन की होल्डिंग अपने पास रखी होगी तो उस सीधे पंद्रह सौ छाछठ डॉलर के हिसाब से 120 मिलियन डॉलर में इन्वेस्टमेंट आपका बढ़ जाएगा। ठीक है, 100 मिलियन टोकन रखने वाले इन्वेस्टरों का निवेश बढ़कर 120 मिलियन तक हो जाएगा। तो ये है। हालांकि आपको बता दें यहाँ पर जो कैलकुलेटिंग सप्लाई है उस हिसाब से इसका जो मार्केट कैप है वो 709 ट्रिलियन यूएस डॉलर हो जाएगा, जो कि पूरी ग्लोबल मार्केट में अगर हम मनी को देखें तो इतना पैसा ही नहीं है पूरे ग्लोबल वाइज वैल्यूएशन के हिसाब से। तो ये एक असंभव सा लक्ष्य है, बिना बर्निंग के पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन एक सपना है जो हर कोई इन्वेस्टर और Shiba Inu होल्डर देखते हैं कि इस लेवल तक Shiba Inu कभी ना कभी पहुंचे और इस ऐतिहासिक दौर को दोहराए। लेकिन देखिए गुंजाइश कुछ भी नहीं है। अगर हम देखें 2020-21 का दौर तो उस टाइम क्या था, Shiba Inu में नौ जीरो लगी थी, प्राइस काफ़ी कम थी, तो उस टाइम ये टारगेट इतना परसेंट पंप होना हो गया, पॉसिबल हो गया। लेकिन आज के टाइम पे वो संभव नहीं है, क्योंकि मार्केट की ऑलरेडी प्राइस ज़्यादा है, सप्लाई मार्केट में बहुत ज़्यादा है, तो डिमांड और सप्लाई का खेल होता है। और डिमांड और सप्लाई के लेवल पर अगर हम देखें तो Shiba Inu में ये असंभव सा टारगेट है कि इस टारगेट को Shiba Inu कभी अचीव भी कर पाए। तो इस लिहाज से इस टारगेट को हम कभी नहीं अचीव कर पाएंगे। हाँ, ये ज़रूर है कि अगर बर्निंग यहाँ पर हो जाती है तो यहाँ पर प्राइस वृद्धि ज़रूर होगी, लेकिन इस स्तर को दोहरा दे ये असंभव है। और वैसे ऑलरेडी मार्केट में नए नए टोकन आ चुके हैं जो Shiba Inu तगड़ी टक्कर दे रहे हैं। तो एक तरीके से हम ये मान सकते हैं कि मार्केट से हमने इतना छिहत्तर लाख परसेंट का रिटर्न का एक्सपेक्टेशन रखा, तो यार एक लाख परसेंट या उससे नीचे का परसेंट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यार कभी ना कभी दे देगा, लेकिन कब दे देगा वो भी अभी कुछ डिसाइड नहीं है कि कब तक उस लेवल तक पहुँचे। क्योंकि आज के टाइम पे पेपे एक अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है और इन्वेस्टर पेपे में दाव लगाना चाह रहे हैं क्योंकि इसने ज़्यादा रिटर्न दिया। और आज के टाइम पे क्या भेड़ चाल ज़्यादा होती है, एक इन्वेस्टर ने इसमें लगाया, दो ने लगाया, पेपे या कोई सा भी कॉइन बढ़ने लगा तो सब लोग उसमें कूद पड़ते हैं। ठीक है, अगर आज ही Shiba Inu बढ़ने लग जाए तो सब शिबा में कूद पड़ेंगे। आज के टाइम पे मैं बताऊँ तो फ्लोकी और बोंक दो एक अच्छे प्रोजेक्ट है जो भविष्य में काफ़ी रिटर्न दे सकते हैं और इनमें काफ़ी गुंजाइश भी है, तो लोग इनमें भी रुचि ले रहे हैं। तो ऐसे में क्या है कि इन्वेस्टर काफ़ी हद तक बढ़ गए हैं मीम टोकन में भी, और इस कारण से इन्वेस्टर किसी एक टोकन के ऊपर डिपेंडेबल नहीं है। और कहते हैं ना कि मार्केट में अगर बढ़ जाएगा पैसा तो ऑब्वियसली सब कोइन को फ़ायदा होगा, किसी एक कोइन को फ़ायदा नहीं होगा। इसीलिए मैं हर बार अपने वीडियो में कहता हूँ कि मीम टोकन का एक बास्केट रखो अपने पास जिसमें चार पांच मीम टोकन होना चाहिए। शिबा नहीं तो शिबा का भाई और कोई, ठीक है। बस ये इस सोच के साथ आगे बढ़ोगे तो हम इतना रिटर्न नहीं लेकिन एक लाख परसेंट का रिटर्न अचीव कर सकते हैं। तो आई होप वीडियो एंजॉय किया होगा और जो हमने सपना देखा वो कभी ना कभी पूरा हो, ये हम कोशिश एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं, आशा ही कर सकते हैं। हालांकि वो असंभव है, पहले ही बता दूं, लेकिन फिर भी सपना है, सपना तो देख सकते हैं, कोई रोक नहीं सकता। आप क्या सोचते हैं इस सपने के बारे में, कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। मिलते नए वीडियो में, नमस्कार।